Welcome to the channel Dine with Grace, a new day with a new recipe. Navratri व्रत रेसिपी सीरीज़ में नेक्स्ट रेसिपी जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ वो है फलाहारी चाट की। तो चलिए आज हम मिल के बनाते हैं फलाहारी चाट। ये बहुत कम टाइम में प्रिपेयर हो जाता है और बहुत डिलीशियस लगता है टेस्ट में। इसको बनाने के लिए मैं छः मीडियम साइज़ के आलू बॉईल करके छिलका निकाल के रख ली हूँ। इसकी हम आलू की टिक्की बनाएँगे। टिक्की में ऐड करने के लिए आधा नींबू, धनिया पत्ती, 10 से 12 करी लीफ और 4 से 5 हरी मिर्च मैंने निकाल लिया है। इसके साथ मैं ग्रीन चटनी बनाऊँगी। उसके लिए धनिया पत्ती, करी लीफ, दो हरी मिर्च और आधा नींबू मैंने अलग करके रख लिया। अगर आप कभी हरी चटनी में करी लीफ ऐड नहीं किए तो ज़रूर एक बार करी लीफ को ऐड करके देखिए, बहुत अच्छा लगता है और करी लीफ बहुत हेल्दी होता है। यहाँ आलू को मैंने मैश कर लिया था। उसमें ऐड करने के लिए मूंगफली को मैंने पीस लिया है, ज़ीरा पाउडर और रॉक सॉल्ट निकाल लिया है। हरी मिर्च को मैंने बारीक चॉप कर लिया। धनिया पत्ती, करी लीफ को भी अच्छे से धोकर मैंने बारीक काट लिया। वो सबको मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। करी पत्ता बहुत फ्लेवर बढ़ा देता है टिकिया की, आप ज़रूर एक बार डाल के देखिएगा। यहाँ आधा नींबू का रस मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं यहाँ पे रॉक सॉल्ट ऐड करूँगी। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं ढाई चम्मच नमक ऐड करी हूँ, क्योंकि मेरे आलू की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है। ज़ीरा पाउडर मैंने दो चम्मच ऐड किया है। मूंगफली का पाउडर यहाँ पे मैं दो चम्मच ऐड कर रही हूँ। बाद में और अगर आपको लगे तो आप ऐड कर सकते हैं। मूंगफली को थोड़ा रोस्ट कर कर उसका छिलका निकाल के आपको पीस लेना है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें ऐड करने के लिए मैंने राजगिरा तीन बड़े चम्मच निकाल लिया और कोदो पाउडर ये भी दो चम्मच मैं इसमें ऐड करूँगी। ये सबको ऐड करने के बाद मुझे लगा थोड़ा सा मूंगफली का जो दाने का पाउडर है वो और ऐड करना चाहिए, तो यहाँ मैंने तीन चम्मच मूंगफली का जो पाउडर है उसको और ऐड किया। क्योंकि आलू की क्वांटिटी मेरी थोड़ी ज़्यादा थी तो मिक्स करने के बाद लगा कि थोड़ा ऐड करना चाहिए। अब मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून ऑयल ऐड कर रही हूँ।
ये देखिए, ऐसे आपको टिक्की बना लेना है और ये बहुत आसानी से टिक्की प्रिपेयर हो जाएगी। मैं पूरी टिक्कियाँ बना के रख ली हूँ। अब मैं इसको पैन में सेकूँगी। आप चाहें तो इसे तवे पे भी सेक सकते हैं। धीरे धीरे मैं यहाँ पे पूरी अपनी टिक्की को सेक लूँगी दोनों तरफ से। दोनों तरफ से आपको इसको गोल्डन ब्राउन होने देना है। ये देखिए, हमारी क्रंची टिक्कियाँ तैयार हैं। बहुत इजीली प्रिपेयर हो जाता है। आप चाहें तो इसे बटर मिल्क के साथ ले सकते हैं। ये मेरी टिक्कियाँ रेडी हैं। अब हम इसकी चाट बनाएंगे। इसके लिए अब आपको जो हमने टिक्कियाँ बनाई हैं उसको हम यहाँ पे डाल देंगे। थोड़ा सा इसको दबा के अब हम इसमें जो दही था उसको थोड़ा मैंने लिक्विड फॉर्म में कर दिया था, दही को ऐड कर देंगे। इसके बाद जो मैंने ग्रीन चटनी बनाई थी उसको ऐड कर देना है। ऊपर से ज़ीरा पाउडर, मैंने पहले ही दही में नमक ऐड कर दिया था, अगर आप नहीं करेंगे तो इसमें ऊपर से भी नमक डाल सकते हैं। तो ये हमारी फलाहारी चाट रेडी है। इसको ज़रूर बनाइए, बहुत इजीली ये प्रिपेयर हो जाता है। अगर आपने मेरी बाकी नवरात्रि सीरीज़ की रेसिपीज़ नहीं देखी हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसी तरह मैं अपनी होममेड रेसिपीज़ आपसे शेयर करूँ तो मेरे चैनल डाइन विद ग्रेस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।